बच्चों, मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ about the treatment of investment fluctuation reserve या treatment of investment fluctuation fund. देखिए बच्चों, इसमें आपको जो है बैलेंस शीट गिवन है, उसका एक एक्सट्रैक्ट दे रखा है, जिसके अंदर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन RESERVE दिया हुआ है लायबिलिटी साइड में और एसेट साइड में इन्वेस्टमेंट दे रखी है दो लाख रुपए। मैं यहाँ पे और क्लियर कर दूँ, आपको दो पुराने पार्टनर भी दे रखे हैं, ए और बी, जिनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो है वो थ्री इज टू टू है, C is a new partner. यानी ये ट्रीटमेंट एडमिशन के कंटेक्स्ट में है, लेकिन ये सेम ट्रीटमेंट आपका रिटायरमेंट और डेथ में भी फॉलो करेगा एंड चेंज इन पीएसआर में भी। ठीक है बच्चों, तो देखिए इसमें वेरियस केसेस दे रखे हैं। पहला केस है कि कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं है। दूसरे केस में मार्केट वैल्यू इन्वेस्टमेंट उतनी ही है जितनी बुक्स में शो करके दो लाख। तीसरे केस में दो लाख चालीस हजार है। चौथे केस में एक लाख पचानवे हजार है। पांचवें केस में एक लाख अस्सी हजार है और छठे केस में एक लाख पैंसठ हजार है। तो इन छहों केसेस में क्या एंट्रीज बनेंगी बच्चों, हम वो डिस्कस करेंगे इन our next video. बच्चों बात करते हैं अब इनके सॉल्यूशंस की जो हमने डिस्कस किया various cases of investment fluctuation reserve. तो देखिए के, बच्चों केस वन टू एंड थ्री ये एंट्री तीनों में बनाई जाएगी, क्योंकि देखिए केस वन और टू में इन्वेस्टमेंट में कोई चेंज नहीं आ रहा है और केस थ्री में इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है। तो तीनों ही केसेस में आपको इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन RESERVE की कोई जरूरत नहीं है, उसको पार्टनर्स में बांट दीजिए पूरा का पूरा। तो बीस हजार पार्टनर्स में बांट दिया गया इनके ओल्ड रेशियो में ए और बी में बारह हजार और आठ हजार आ गया। बस केस थ्री में आपको दो एंट्री एक्स्ट्रा करनी पड़ेंगी क्योंकि इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है तो उसको अलग से रिकॉर्ड करा जाएगा इन्वेस्टमेंट टू रिवैल्यूएशन। ठीक है, एसेट बढ़ती है तो डेबिट होती है और फायदा है इसलिए रिवैल्यूएशन में क्रेडिट किया गया। और रिवैल्यूएशन का ये जो गेन है ये पार्टनर में बांट दिया गया इनके ओल्ड रेशियो में, तो चौबीस हजार और सोलह हजार आ गया। तो इस तरह से बच्चों ये केस थ्री भी हो गया। याद रखिएगा बच्चों case one two and three तीनों केस में वो वाली एंट्री तो करनी ही करनी है जो मैंने ऊपर लिखी है। उसके अलावा केस थ्री की एडिशनल एंट्रीज हैं जो बनाई है नीचे। अब बच्चों बात करते हैं अब केस फोर की। देखिए केस फोर में इन्वेस्टमेंट में फॉल जरूर आया, लेकिन जो फॉल आया वो केवल पाँच हजार रुपये का आया, उसकी मार्केट वैल्यू केवल ninety one lakh ninety five thousand थी। तो इस फॉल को हम I F R से आराम से कवर कर सकते हैं, हमने कर भी लिया और बचा हुआ I F R जो है वो पार्टनर में बांट दिया। बचा पंद्रह हजार उसको पार्टनर्स में बांट दिया गया उन, उनके ओल्ड रेशियो में, जो कि नौ हजार और छह हजार आ गया। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से केस फोर हो गया। केस फाइव में इन्वेस्टमेंट में फॉल जो भी आया वो बीस हजार था, I F R भी बीस हजार था, तो इस पर पार्टनर के लिए कुछ नहीं बचा इन केस फाइव, सिर्फ एक ही एंट्री बनी इस तरह से, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन RESERVE डेबिट हो गया, इन्वेस्टमेंट क्रेडिट हो गया, बस। एंट्री तो पहले भी एक बन रही थी लेकिन पार्टनर के लिए कुछ ना कुछ बच रहा था, मगर इस केस में पार्टनर के लिए कुछ नहीं बचा। केस सिक्स में इन्वेस्टमेंट में फॉल पैंतीस हजार का आया क्योंकि मार्केट वैल्यू एक लाख पैंसठ हजार रह गई थी केवल, तो बीस I F R से कवर किया, पंद्रह हजार का रिवोल्यूशन में लॉस हो गया और उस लॉस को अल्टीमेटली पार्टनर में बांट दिया गया उनके होल्ड रेशियो में ए बी टू रिवोल्यूशन नौ हजार छह हजार पंद्रह हजार।